नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. दोस्तों आज इस वीडियो में हम फुल रिव्यू करने वाले हैं इस लैपटॉप का और टोटल डिटेल में बताएंगे इसका features के बारे में और आपको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और दोस्तों आप अगर प्लानिंग कर रहे हो कि लैपटॉप बाय करना है तो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा लैपटॉप हम लोगों को लेना है और उस लैपटॉप में क्या-क्या features अवेलेबल होना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को थोड़ा बहुत जानकारी देने की कोशिश करेंगे कि कौन सा लैपटॉप आपको लेना है और कौन-कौन सा features आपको बाय करना है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, आप अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो लैपटॉप आपको दिख रहा है डेल का लैपटॉप है। तो इसका मॉडल में मैं यहाँ पे आपको बता देता हूं। तो दोस्तों इस लैपटॉप का मॉडल है डेल वोस्त्रो 5620। तो इसका पार्ट नंबर आपको मिल जाएगा D double five double two six nine W I N nine S. तो दोस्तों इस लैपटॉप में कौन-कौन सा features है, तो दोस्तों यहाँ पे बात आ जाती है कि आजकल के जमाने में जो जो एप्लीकेशन हम लोग यूज करते हैं तो थोड़ा बहुत मतलब भारी हम लोगों को मतलब महसूस होता है। तो इस सिचुएशन में आपको मतलब ट्वेल्व जनरेशन का जो लैपटॉप है वही वाला बाय करना चाहिए और आई फाइव अगर होगा तो अच्छा रहेगा। तो इस लैपटॉप का features मैं पहले आप लोगों को बता देता हूँ। इस लैपटॉप में है twelve generation, I five twelve generation और सिक्सटीन जीबी का रैम है दोस्तों। सिक्सटीन जीबी का मतलब आप कोई भी एडिटिंग का काम कर सकते हैं, कोई भी गेमिंग आप यहाँ पे कर, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा, कोई भी लैग आपको नजर नहीं आएगा, कोई भी वीडियो आप चला सकते हैं, कोई लैग नहीं आएगा। और फाइव ट्वेल्व जीबी का मतलब आपका एस एस डी मिल रहा है, एम टू वाला एस एस डी यहाँ पे इंस्टॉल है। और दोस्तों यहाँ पे जो डिस्प्ले आपको नजर आ रहा है सिक्सटीन जीबी, सिक्सटीन इंच का आपका डिस्प्ले यहाँ पे नजर आ रहा है, बॉर्डरलेस, जैसे कि देख सकते हैं थोड़ा बहुत बॉर्डर तो रहेगा लेकिन पूरा सिक्सटीन इंचेस का आपका डिस्प्ले आपको मिल रहा है। और इसके साथ दोस्तों आपको दो वेरिएशन में ये वाला लैपटॉप आपको मिल जाएगा। एक तो आपका इंटेल आइरिस बोल के जो ग्राफिक्स है वो वाला मिल जाएगा और एक वर्जन है यूएचडी मतलब अल्ट्रा एच डी ग्राफिक्स जो है होता है वही वाला आपको मिल जाएगा। और इसका दूसरा वर्जन एट जीबी रैम के साथ भी आ जाता है। तो आप, आपका अगर बहुत ज़्यादा काम रहता है, मतलब भारी भरकम काम आप करते हैं तो सिक्सटीन जीबी का मैं प्रेफर करूंगा। और आपको अगर थोड़ा बहुत काम करना है, ऑफिस का काम करना है, घर का काम करना है तो एट जीबी से चल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे विंडोज इलेवन जो है वो प्री इंस्टॉल्ड है यहाँ पे, और इसके साथ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी आपको मिल रहा है इसमें।
दोस्तों इसका features डिटेल में बात करें तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो सीरीज है वोस्त्रो 5620 सीरीज, और बहुत ही लाइट है और थिन है, और टाइटन ग्रे इसका कलर है दोस्तों, टाइटन ग्रे। और दोस्तों यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट विंडोज 11 का 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम आपको मिल जा रहा है। मैं इसको लॉग इन कर लेता हूँ। सिक्सटीन जीबी सिक्सटी फोर बिट का आपको ऑपरेटिंग सिस्टम मिल रहा है। और दोस्तों ट्वेल्व जनरेशन का वन टू फोर जीरो चिपसेट आपको यहाँ पे इसके साथ प्रोसेसर मिल रहा है। और डिस्प्ले की बात करें दोस्तों, यहाँ पे सिक्सटीन इंचेस मतलब फोर्टीन पॉइंट सिक्सटी फोर सेंटीमीटर का आपका फुल एच डी डिस्प्ले आपको मिल रहा है। और यह इसका टच स्क्रीन नहीं है दोस्तों। और इसका जो रेजुलेशन है, रेजुलेशन one nine two zero into one zero eight zero pixel का जो लगभग होता है। और दोस्तों इसके साथ इस लैपटॉप में सिक्सटीन जीबी रैम है और, और एक वेरिएशन है जिसमें आपको एट जीबी रैम मिल जाएगा। और इसका रैम फ्रीक्वेंसी जो है three two double zero megahertz का रैम फ्रीक्वेंसी है। और इसके अंदर फाइव ट्वेल्व जीबी का S S D M two S S D लगा हुआ है। और दोस्तों इसका जो ग्राफिक्स है इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है प्रोसेसर के साथ। और दोस्तों यहाँ पे टू यूएसबी पोर्ट है। और आपका यहाँ पे एक, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखिए ये एक आपका यूएसबी पोर्ट मिल रहा है, टाइप सी पोर्ट मिल रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए एचडीएमआई केबल मिल रहा है। और ये वाला आपका पावर एडाप्टर से कनेक्ट होता है लैपटॉप को चार्ज करने के लिए। और दूसरी तरफ दोस्तों यहाँ पे एक यूएसबी मिल रहा है, मैंने बोला था दो यूएसबी आपको मिलेगा। और ये एसडी कार्ड के लिए। और यहाँ पे देखिए आर जे फोर्टी फाइव का पोर्ट आपको यहाँ पे मिल रहा है। और यहाँ पे जो साउंड का हेडफोन का जैक भी आपको देखने को मिल रहा है। तो ज्यादा कुछ नहीं है दोस्तों। और जो खास बात है इस लैपटॉप में उस वो है दोस्तों ये इसका जो कीपैड, इसका जो कीपैड है दोस्तों टोटली मतलब Apollo English international backlit keyboard है। मतलब आप अगर मतलब अंधेरा में भी काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, इसके बैकलिट आपको मिल जाएगा कीबोर्ड में। और दोस्तों इसका जो ज़्यादा अच्छा features मुझे अच्छा लगा कि देखिए यहाँ पे पिन वगैरह सिक्योरिटी वगैरह तो हम लोग लगाते ही है, लेकिन इसके साथ यहाँ पे देखिए पावर बटन के साथ ही यहाँ पे फिंगरप्रिंट आपको दे रहा है। देखिए फिंगरप्रिंट यहाँ पे दे रहा है पावर बटन के साथ। ये वाला पावर बटन है, पावर बटन के साथ ही आपको फिंगरप्रिंट मिल रहा है। तो आप अगर चाहते हैं कि फिंगरप्रिंट सेट करें तो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
आपको अगर दोस्तों जानना है कि फिंगरप्रिंट कैसे सेट किया जाता है तो कमेंट सेक्शन में डालिएगा, मैं अलग से एक वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा। तो दोस्तों फुल रिव्यू मैंने किया है, कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, कोई पेड प्रमोशन वाला वीडियो नहीं है, क्योंकि एक कस्टमर ने ऑर्डर किया था तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी थोड़ा बहुत जानकारी दिया जाए इस लैपटॉप के बारे में, क्योंकि आजकल के ज़माने में दोस्तों डेस्कटॉप के डेस्कटॉप से ज़्यादा लैपटॉप को प्रेफर किया जाता है, क्योंकि बहुत ही लाइट वेट है इसका। तो इसके लिए मतलब हम लोग ज़्यादातर लैपटॉप ही यूज़ करते हैं। तो इसका जो वेट है दोस्तों 1.91 केजीज, तो दोस्तों 2 केजी भी नहीं है, तो बहुत ही लाइट वेट है, तो आराम से आप यहाँ से वहाँ ले जा सकते हैं। और यहाँ पे देखिए जो वेब कैम आपको मिल रहा है, इसके साथ शटर भी आपको मिल रहा है, मतलब आपका अगर मतलब काम नहीं कर रहे हो वेब कैम में तो आप शटर बंद करके भी ये वाला रख सकते हो। तो फीचर्स बहुत ही अच्छा है। तो जस्ट आप लोगों को नॉलेज देना था कि आपको अगर बाय करना है तो आप आजकल के ज़माने में आप सिक्सटीन जीबी का रैम के साथ ही बाय कीजिए, और हो सके तो आप आई फाइव के आई फाइव का जो प्रोसेसर है वो वाला बाय कीजिए, नहीं तो आई थ्री से भी कम चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आई फाइव अगर होगा तो थोड़ा बहुत ज़्यादा भारी भरकम काम आप आराम से कर सकोगे। और अगर बात आ जाती है कि एडिटिंग का, तो एडिटिंग में ये वाला लैपटॉप बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों ट्राई कीजिए, कोई भी मतलब क्वेश्चन आए तो कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों का आंसर देने का, और हो सके तो उसके ऊपर जानकारी वीडियो भी बना देंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और चैनल पे अगर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना, और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना, ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और दोस्तों computer hardware networking related, printer related, handheld related कोई भी वीडियो देखना हो तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट बना हुआ है, बहुत सारा वीडियो है, कोई ना कोई वीडियो दोस्तों आपके काम का आ ही जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।